हेलो दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल anoop study में। आज हम लोग शुरू करेंगे जो है कि अभ्यास आपका चलेगा और इसके जो है पिछले वाले वीडियो में हम लोग जो है कि बेसिक चीज़ें पढ़े थे और उसमें जो है कि एग्जाम्पल भी हम लोग देखे थे और आप लोग जो है कि उसको पढ़े होंगे तो आप लोग याद रखिएगा, क्योंकि उसी के आधार पर हम लोग जो है कि इसमें जो है कि सोल्यूशन करेंगे। और आपका ज़्यादा इसमें कुछ नहीं सोल्यूशन करना है, ज़्यादा ऑप्शनल है, आप लोग ऑप्शन को याद रखिएगा, ठीक है। चलिए ज़्यादा इसमें समय नहीं लगेगा। करें कि परमाणु के नाभिक में होते हैं, परमाणु के नाभिक में क्या-क्या होते हैं। देखिए जो ये परमाणु होता है, ये परमाणु जो होता है इसके नाभिक में आपके क्या-क्या पाए जाते हैं, प्रोटॉन पाए जाते हैं और क्या पाए जाते हैं, न्यूट्रॉन। यानी कि हम बताए थे आपको कि परमाणु के नाभिक में जो है कि प्रोटॉन पाए जाते हैं और क्या पाए जाते हैं, न्यूट्रॉन पाए जाते हैं। और परमाणु के जो बाहरी कक्ष में है, जो बाहरी कक्ष होता है, इसमें इलेक्ट्रॉन जो है चक्कर लगाता रहता है। क्या चक्कर लगाता रहता है, इलेक्ट्रॉन जो है चक्कर लगाता रहता है इसमें, ठीक है। यानी कि आप ये सब सिर्फ समझिए ना कि परमाणु के नाभिक में पूछ रहा है कौन कौन से पाए जाते हैं, तो परमाणु के नाभिक में आपके प्रोटॉन पाए जाते हैं और क्या, न्यूट्रॉन। और इलेक्ट्रॉन क्या पाया जाता है, इलेक्ट्रॉन जो है परमाणु के बाहरी कक्ष में जो है चारों तरफ वह चक्कर लगाता रहता है, ठीक है ना। तो आपका ऑप्शन की बात करें हम लोग तो पहले का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, प्रोटॉन तथा न्यूट्रॉन। ये प्रोटॉन है और ये क्या है, न्यूट्रॉन है। यानी कि ऑप्शन नंबर, यानी क्वेश्चन नंबर पहले का जो है कि ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है, प्रोटॉन तथा न्यूट्रॉन। प्रोटॉन तथा क्या, न्यूट्रॉन। यानी कि प्रोटॉन तथा क्या दे रखा है, न्यूट्रॉन दे रखा है। क्या दे रखा है, न्यूट्रॉन। यानी प्रोटॉन तथा क्या, न्यूट्रॉन, ठीक है। ये आप लोग पढ़े होंगे पिछले वाले वीडियो में इसके, तो आप लोगों को ये याद होगा कि हाँ परमाणु के नाभिक में क्या-क्या पाए जाते हैं। और हाँ ये भी क्वेश्चन बनता है कि ये बताइए जब परमाणु के बाहरी कक्ष में इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाता रहता है, यानी कि इसी कक्ष में जब इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाता रहता है तो वह ऊर्जा को ग्रहण करता है या ऊर्जा को बाहर निकालता है, ठीक है। तो ये चीज़ें मैं आगे बताऊंगा, तो इसको थोड़ा छोड़े रहिएगा। तो ये आपका जो है कि क्वेश्चन नंबर पहले का ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट होगा, इस इसको याद रखिएगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर दूसरा देखते हैं, बहुत छोटा छोटा क्वेश्चन है, ऑप्शनल है। कह रहा है कि परमाणु को सर्वप्रथम किसने विभाजित किया था, तो ये आपका चार ऑप्शन दिख रहा होगा, डाल्टन ने, जे जे थॉम्सन ने, और आपका बैकलर है और थॉमस ग्राहम है। यानी कि ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट होगा। कौन है, बैकलर।
बैकेरल, यानी बैकेरल क्या है? बैकेरल जो है परमाणु को सर्वप्रथम विभाजित किए थे। आपसे ऑप्शन क्या, जो क्वेश्चन क्या कर रहे हैं, करीब परमाणु को सर्वप्रथम किसने विभाजित किया? तो आपका जो है ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा मेरे प्रिय छात्रों, बैकेरल, बैकेरल, ठीक है। बैकेरल ने जो है कि परमाणु के, परमाणु को जो है कि सर्वप्रथम विभाजित किए थे, जो है कि आपका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा आंसर। ये पहले का जो है कि आंसर क्या है, बी। चलिए क्वेश्चन नंबर तीसरा देखिए, बहुत ज्यादा समय आपको नहीं लगेगा। क्वेश्चन नंबर क्या है, तीसरा। कह रहा है कि परमाणु के नाभिक में स्थित प्रोटॉन तथा न्यूट्रॉनों की संख्या कहलाती है। प्रोटॉन परमाणु में जो उपस्थित हैं प्रोटॉन तथा न्यूट्रॉनों की संख्या को हम लोग क्या कहते हैं फ्रेंड्स, आपको पता होगा। जब हम लोग पढ़ा, हम लोग जो है पढ़े थे बेसिक चीज़ें जब हम पढ़ाए थे तो उसमें आपको फार्मूला भी मैं बताया था। क्या बताए थे? फार्मूला भी हम बताए थे कि जो है परमा द्रव्यमान संख्या बराबर होता है क्या, द्रव्यमान संख्या बराबर क्या होता है, आपको सब कुछ इसमें बताया गया था। फार्मूला भी हम स्टेप बाय स्टेप आपको लिखवाए थे और इस, उस पर जो एग्जाम्पल भी कई ठो बताए थे हम लोग, ठीक है। हम जो है कई ठो एग्जाम्पल भी बताए थे, आपको पता भी होगा। अब देखिए, करीब परमाणु के नाभिक में स्थित प्रोटॉन तथा न्यूट्रॉनों की संख्या क्या कहलाती है। Number A, option number A दिया है द्रव्यमान संख्या कहलाती है। ऑप्शन नंबर बी दिया है मेरे प्रिय छात्रों परमाणु संख्या कहलाती है। ऑप्शन नंबर सी दिया है आपका परमाणु भार कहलाता है। ऑप्शन नंबर जो डी है आपका कह रहा है कि तुल्यांकी भार। अब देखिए, हम लोग पढ़े थे उसमें कि जो आपका द्रव्यमान होता है, क्या द्रव्यमान जो संख्या होती है, प्रोटॉनों की संख्या और न्यूट्रॉनों की संख्या का योग जो होता है मेरे प्रिय छात्रों वह कहलाता है क्या, द्रव्यमान संख्या। द्रव्यमान संख्या यानी प्रोटॉन तथा, यानी कि आपका प्रोटॉन तथा न्यूट्रॉनों की संख्याओं का जो योग होता है उसी को हम लोग कहते हैं क्या, द्रव्यमान संख्या। क्या कहते हैं, द्रव्यमान संख्या। यानी कि ये कह रहा है कि प्रोटॉन तथा न्यूट्रॉनों की संख्या कहलाती है क्या, द्रव्यमान संख्या। ये क्लियर हुआ? यानी कि द्रव्यमान संख्या बराबर होता है प्रोटॉनों की संख्या और प्लस क्या, न्यूट्रॉनों की संख्या। यानी प्रोटॉनों की संख्या तथा न्यूट्रॉनों की संख्याओं का जो योग होता है उन्हीं को कहते हैं क्या, द्रव्यमान संख्या। ये आपको कंफर्म है। तो इसीलिए मैं कहता हूँ कि मैं जो भी चीज़ें बेसिक से पढ़ाता हूँ, यानी कि जो आपको बेसिक चीज़ें पढ़ाया जाता है आप लोग हमेशा याद रखिए, ताकि आपको दिक्कत जो है कि ना हो, कि ठीक है किसी भी प्रश्नों का सोल्यूशन करने में दिक्कत ना हो। आप लोग जो है बेसिक चीज़ें याद किए रहेंगे ना तो उसी से जो है प्रश्न आपका बनता है। तीन नंबर कंप्लीट हुआ। चलिए देखते हैं चार नंबर क्या है। ऑप्शनल सभी हैं, ऑप्शनल सभी हैं, ठीक है ना। क्वेश्चन आपके आएंगे तो मैं सोल्यूशन भी करा दूंगा, कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। चलिए चार नंबर जो है बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा, याद रखिएगा इस, इस चीज को। क्या कह रहे करी कैथोड किरणों किरणों के लिए आवेश द्रव्यमान अनुपात का मान होता है, जो कि आपके चार ऑप्शन आपको जो है कि स्क्रीन पे दिख रहा होगा, जो कि आपका इसमें से सी करेक्ट होगा। सी जो है आपका नौ दशमलव पाँच सात नौ गुणे जो है दस के घात चार, दस के घात कितना, चार कूलाम प्रति ग्राम होता है, ठीक है। यानी कि आपका देखिए सभी वैल्यू सेम है, लेकिन जो है कि लास्ट वाले मान चेंज है, लास्ट वाले मान क्या है, चेंज है। इसमें कंफ्यूजन बहुत ज़्यादा हो सकता है, ठीक ना, क्योंकि लास्ट वाला सिर्फ मान चेंज है, ठीक ना। तो आप पूरा याद रखिएगा, यानी कि पाँच दशमलव क्वेश्चन नंबर चार है ना, चार का सी करेक्ट है, यानी कि नौ दशमलव पाँच सात नौ गुणे दस घात चार कूलाम प्रति ग्राम, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट है। ऑप्शन नंबर क्या है, सी आपका करेक्ट है। क्लियर है ना आपको। चलिए, ये कंफ्यूजन आपको नहीं होना चाहिए, आप याद रखिएगा। कैथोड किरणों का जो द्रव्यमान अनुपात, यानी कैथोड किरणों के लिए आवेश द्रव्यमान अनुपात यानी ई बटम एम का मान जो है आपका इतना होता है। कंफर्म है, इसे आप लोग याद रखिएगा, क्योंकि ऑप्शन में चार ऑप्शन सेम लगभग दिए गए हैं, सिर्फ लास्ट वाले अंक जो है एक एक कम है, ठीक है, लास्ट वाले अंक सिर्फ बदला गया है, तो आप लोग इस चीज़ को याद रखिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर पाँच पे देखिएगा, क्वेश्चन नंबर पाँच, ध्यान दीजिए, क्वेश्चन नंबर पाँच है, जब एक इलेक्ट्रॉन उच्च कक्ष से निम्न कक्ष में आता है तब, हाँ अब आई ना बारी, अभी मैं यहाँ पर परमाणु को समझा रहा था तो आपसे बोल आपसे बोले थे कि अभी नहीं बाद में बताऊंगा, तो अब बता रहा हूँ उसको, ठीक है। चलिए, कह रहे कि जब, क्वेश्चन क्या कह रहे हैं, पांचवा कह रहे कि जब एक इलेक्ट्रॉन उच्च कक्ष से निम्न कक्ष में आता है तब जो है उसकी ऊर्जा ऊर्जा का उत्सर्जन होता है। बी दिया है परमाणु का आकार छोटा हो जाता है। सी दिया है ऊर्जा का अवशोषण होता है। डी दिया है परमाणु का इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन बिना उत्सर्जन तथा आवेश कण आवेषण के चलता है। अब देखिएगा, इसमें आपको हम बताए थे पिछले वाले, इसके पिछले वाले वीडियो में भी हम बताए थे, आपको हर एक चीज बताई गई थी कि जब भी जो है ये आपका कोई परमाणु है, ये कोई आपका परमाणु है, तो इसमें तो पता है कि आपको जो है कि इसमें प्रोटॉन और न्यूट्रॉन आपके पाए जाते हैं। परमाणु क्या में क्या क्या पाए जाते हैं, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन आपके पाए जाते हैं। जो इलेक्ट्रॉन होता है ना, इलेक्ट्रॉन इस बाहरी कक्ष में घूमता रहता है। अब इसमें तीन चीजें बनती है, ध्यान दीजिएगा क्या क्या बनता है। जब इलेक्ट्रॉन बाहरी कक्ष में हमेशा घूमता रहता है, चेंजिंग आपका कक्ष, आप वह जो है चेंजिंग कक्ष को नहीं करता है, यानी कि ना ही इसके निचले वाले स्तर में आता है, ना ही ऊपर वाले स्तर में यदि जाता है इलेक्ट्रॉन, तो यदि उसी कक्षा में, एक ही कक्षा में वह चक्कर लगाता है इलेक्ट्रॉन, तो न तो ऊर्जा को अवशोषण करता है और न ही ऊर्जा को क्या अवशोषित करता है, यानी कि नहीं सॉरी उत्सर्जित करता है, यानी कि न ही ऊर्जा अपने अंदर से बाहर निकालता है और न ही ऊर्जा किसी से लेकर के ग्रहण करता है। कब? जब वह अपने कक्ष में चक्कर लगाता रहेगा तब।
ठीक है। अब क्वेश्चन पूछ रहा था कि क्या जब इलेक्ट्रॉन जो है उच्च कक्ष से निम्न कक्ष में आता है तो क्या वह ऊर्जा का क्या करता है? जब उच्च कक्ष से निम्न कक्ष में यदि जाएगा तो वह ऊर्जा का क्या कर, क्या करेगा? मैं पहले ही बता चुका हूं। अब देखिए, जब भी इलेक्ट्रॉन जब उच्च कक्ष से यानी कि उच्चतम यानी अधिक कक्ष संख्या से यदि निम्न कक्ष संख्या में आता है तो वह ऊर्जा का उत्सर्जन करता है। ऊर्जा का क्या करता है? उत्सर्जन करता है। यानी कि जब इलेक्ट्रॉन उच्च कक्ष से जो है कि निम्न कक्ष में आता है तो वह ऊर्जा का अपने अंदर से ऊर्जा का उत्सर्जन करता है। क्या करता है? उत्सर्जन करता है। और जब उत्सर्जन कर देता है तो वह चला जाता है निम्न कक्ष में। ठीक है, अब जब यदि उच्च कक्ष में जाना चाहता है तो क्या करेगा? वह अपने अंदर ऊर्जा को जो है अवशोषित करेगा, यानी ऊर्जा को अवशोषण करेगा, यानी कि अपने अंदर ग्रहण करेगा। इसके बाद जो है कि निम्न कक्ष में जा सकता है। अब समझ गए, तीनों कंडीशन आपको समझ में आ गई ना। चलिए, तो जब इलेक्ट्रॉन उसी कक्ष में चक्कर लगाते रहते हैं तो ना ही ऊर्जा में खपत होती है, ना ही ऊर्जा की वृद्धि होती है। अब देखिए, जब निम्न कक्ष में आता है तो ऊर्जा की कमी होती है, तब निम्न कक्ष में जाएगा, और यदि उच्च कक्ष में जाना होगा तो ऊर्जा को अवशोषण यानी कि ऊर्जा को अपने अंदर ग्रहण करेगा। तो ये टॉपिक रहा क्वेश्चन नंबर पाँच में, ठीक ना। तो आप लोग याद रखिएगा, हो सकता है आगे भी आ जाए। जब करें जब एक इलेक्ट्रॉन उच्च कक्ष से निम्न कक्ष में जाता है तब ऊर्जा का उत्सर्जन करता है, यानी ऑप्शन नंबर एक करेक्ट है। ऊर्जा का क्या करता है? उत्सर्जन, उत्सर्जन करता है, ठीक है ना। ऊर्जा का क्या करता है? उत्सर्जन करता है, ठीक है। ये चीजें समझ में आई, जो बच्चे पिछले वाले वीडियो को देखे होंगे उन्हें तो याद ही होगा। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर छह। तो क्वेश्चन नंबर छह क्या कर रहा है, ध्यान दीजिएगा, ऑप्शनल है, ट्रिक लगाइए। देखिए करें कि डाल्टन के परमाणुवाद के अनुसार वह सूक्ष्मतम कण जो स्वतंत्र अवस्था में रह सकता है कहलाता है क्या? करेगी जो परमाणु डाल्टन का परमाणुवाद नियम था, यानी जो डाल्टन ने परमाणुवाद जो है कि नियम बताए थे उनके अनुसार जो है वह सूक्ष्मतम कण जो स्वतंत्र अवस्था में तो रह सकता है वह क्या कहलाता है? जो कण स्वतंत्र अवस्था में रह सकता है उसे हम लोग क्या कहते हैं? पहला दिया है तत्व कहलाता है, दूसरा परमाणु कहलाता है, तीसरा अणु कहलाता है, चौथा है आयन। यानी कि ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। क्या कहलाता है आपका? परमाणु कहलाता है। क्या कहलाता है? परमाणु, परमाणु। यानी कि कह रहा है कि डाल्टन के परमाणुवाद के अनुसार वह सूक्ष्मतम कण जो स्वतंत्र अवस्था में रह सकता है क्या कहलाता है? तो आप लोग याद रखिएगा परमाणु कहलाता है। क्या कहलाता है मेरे प्रिय छात्रों? परमाणु आपका कहलाता है। तो ये ऑप्शनल है सभी, आप लोग ये इस चीज को याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सात की तरफ, ध्यान दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर सात, इसको हल करना पड़ेगा। हल क्या करना है, आप तुरंत इसका आंसर बता सकते हैं क्योंकि मैं बता चुका हूँ, सब कुछ जो है कि मैं बता चुका हूँ, ठीक है। अब नहीं पढ़े होंगे तो उसका तो मेरे पास कोई सोल्यूशन नहीं है, ठीक है।
मैं बार बार कहता हूँ कि मेरे साथ हमेशा जुड़िएगा जब भी क्लास चल रहा है। तो चलिए इसके बाद हम लोग देखते हैं अगला क्वेश्चन। ये भारी हो जा रही है, ठीक है, मैं इसको हटा देता हूँ। तो अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, हाँ हम लोग जो है कि छः नंबर तक कंप्लीट कर लिए ना, छः नंबर डाल्टन के पर, हाँ छः नंबर, सात नंबर क्या है देखिएगा, क्वेश्चन नंबर सात। कह रहा है कि एक तत्व का परमाणु क्रमांक, ध्यान दीजिएगा परमाणु क्रमांक दे रखा है, परमाणु क्रमांक, परमाणु क्रमांक किसी कोई भी तत्व है भाई, परमाणु क्रमांक यदि 19 है, इसका परमाणु क्रमांक कितना है 19। और इसके बाद दिया है परमाणु भार, परमाणु भार, तो परमाणु भार बराबर कितना दे रखा है आपका उनतालीस दे रखा है। तो परमाणु भार उनतालीस दे रखा है, तो इसमें पूछ रहा है कि न्यूट्रॉनों की संख्या कितनी होगी। आपसे पूछा है क्या, न्यूट्रॉनों की संख्या, तो बस कुछ नहीं करना है, न्यूट्रॉनों की संख्या की संख्या, बस कुछ नहीं करना, न्यूट्रॉनों की संख्या परमाणु भार यानी कि उनतालीस माइनस परमाणु क्रमांक आपका कितना हो जाएगा उन्नीस, तो घटा देंगे तो हो जाएगा जीरो, तीन में से घटा दो यानी कि बीस। न्यूट्रॉनों की जो संख्या होगी मेरे प्रिय छात्रों आपकी कितनी हो जाएगी बीस, यानी सातवें नंबर का जो ऑप्शन की बात करें ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा, कितना होगा बीस। ये रहा आपका आंसर जो है कि ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट। ये चीजें आपको अच्छी तरह समझ में आ गई होंगी, ठीक है, क्योंकि मैं पहले भी बता चुका हूं, यानी कि न्यूट्रॉनों की संख्या बराबर हो जाएगा परमाणु भार माइनस प्रोटॉनों की संख्या, परमाणु भार माइनस प्रोटॉनों की संख्या, यानी कि परमाणु भार का मतलब क्या हुआ, वही ना परमाणु क्रमांक, ठीक है। तो ये रहा आपकी कुछ चीजें समझ में आई, कमेंट करके हमें जरूर बताइए। हाँ सभी चीजें समझ में आ रही है, ठीक है ना। तो चलिए हाँ बहुत बढ़िया, इसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ पे देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आठ, क्वेश्चन नंबर आठ क्या है, कह रहा है कि कैल्शियम परमाणु में प्रोटॉन तथा न्यूट्रॉन तथा इलेक्ट्रॉन की संख्या का मान क्रमशः होता है। कह रहे कैल्शियम जो परमाणु होता है, ठीक है ना, इसमें न्यूट्रॉन तथा इलेक्ट्रॉनों की संख्या का मान कितना होता है।
न है परमाणु क्रमांक ना है, और परमाणु क्रमांक जो है न्यूट्रॉन होता है या सॉरी इलेक्ट्रॉन होता है, यानी कि यही क्या है इलेक्ट्रॉन। यहाँ पर जो है यफ पे प्लस, यम पे प्लस लगाने का मतलब यह हुआ कि यह किसी को एक इलेक्ट्रॉन दे रहा है, तो जब एक इलेक्ट्रॉन दे देगा, प्लस लगा है तो एक इलेक्ट्रॉन दे देने के बाद इसके पास कितना बचेगा, इसके पास जो है आपका आठ इलेक्ट्रॉन बचेंगे। कितने इलेक्ट्रॉन बचेंगे, आठ, ठीक है। और जब आठ इलेक्ट्रॉन बचेंगे तो इसको यदि तोड़ेंगे हम लोग इलेक्ट्रॉनों के रूप में, यानी विखंडित करेंगे, तो यह हो जाएगा दो हो जाएगा और क्या हो जाएगा छः, दो छः टूट गया ना। यानी कि देखिए आयनन प्रदर्शित तभी कोई जो है कि तत्व करता है जब उसका अष्टक पूरा हो, उसका, उसका अष्टक क्या हो पूरा, यानी कि दो हुआ, इसमें क्या हुआ छह ही रह गया। अब आगे बढ़ते हैं तो इसमें देखते हैं कि यफ पे टू लगा है, यफ पे क्या टू, अरे भाई यम तो यफ के बराबर है ना, तो टू लगा है। इसका मतलब जो ये फ्लोरीन है दो इलेक्ट्रॉन दे रहा है, तो दो इलेक्ट्रॉन देगा तो ये तो आपका न रहेगा, और दो इलेक्ट्रॉन देने के बाद आपके इसके पास कितना बच जाएगा सात, और जब इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करेंगे हम लोग तो यह हो जाएगा दो और कितना पाँच। क्या इसका पूरा है? इसका भी नहीं पूरा हुआ। आगे देखिएगा, अब इसके बाद ये है यफ पे एगो माइनस लगा है, यानी एक इलेक्ट्रॉन किसी से ले रहा है, माइनस का मतलब क्या लेगा, तो यह हो जाएगा आपका नौ है पहले से, और जब एक इलेक्ट्रॉन ले लेगा तो इसमें कितना हो जाएगा दस, कितना हो जाएगा दस, और इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास आप करेंगे तो यह हो जाएगा दो और कितना आठ, ये आपका पूर्ण हो गया ना, दो और आठ होना चाहिए, यानी दो और आठ, ये, ये जो है कि अष्टक आपका पूर्ण हो गया। अब इसमें देखिए यह जो है दो इलेक्ट्रॉन किसी से ले रहा है, कितना इलेक्ट्रॉन ले रहा है दो, ध्यान दीजिए कभी भी इलेक्ट्रॉन वह देगा तो उसके ऊपर पॉजिटिव होगा और लेगा तो निगेटिव लगेगा चार्ज, ठीक ना। ये प्लस पे टू माइनस हो जाएगा, और ये नाइन है और दो किसी से लिया, दो किसी से लिया तो कितना हो गया ग्यारह, दो किसी से लिया तो नगो है, नगो में दो जुड़ेगा तो ग्यारह हो जाएगा, यानी कि इसका जो है इलेक्ट्रॉनिक विन्यास हो जाएगा दो आठ दस और क्या एक। अब ये बताइए इसमें से कौन पूरा है, ये आपका पूरा नहीं, ये भी अधूरा है, ये आपका क्या है पूरा है। तो आपका जो है आयनन प्रदर्शित कौन करेगा, F A one minus, F A क्या वन माइनस, जो कि ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। ऑप्शन नंबर क्या है सी आपका करेक्ट है। ये रहा आपका क्या आंसर, कंफर्म है। कैसे जो है आयनन प्रदर्शित किया गया है, इस टाइप का कोई भी आयनन प्रदर्शित पूछता है तो आप ऐसे फटाक से सोल्यूशन करेंगे, देखेंगे कि उसका जो अष्टक हो रहा है, ये किसी से इलेक्ट्रॉन ले रहा है या किसी को इलेक्ट्रॉन दे रहा है तो उसका अष्टक पूरा हो रहा है कि नहीं, और जिस पे वह पूरा अष्टक हो जाएगा वही आयनन को प्रदर्शित करेगा। यानी एम पे जो है कि एम पे जो है कि आपका माइनस वन, यानी एम पे माइनस वन द्वारा जो है कि यह आयनन को कौन प्रदर्शित करेगा, एम पे माइनस वन, जो कि आपका दसवें नंबर का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। ये कंफ्यूजन आपका दूर हो गया होगा। चलिए तो आगे बढ़ते हैं, इसके बाद ग्यारह नंबर क्वेश्चन देखिएगा।
तो ग्यारह नंबर क्वेश्चन क्या है, देखिए ये भी ऑप्शनल है। इस चीज़ को आयनन वाला थोड़ा जो है कि याद रखिएगा, इसको कैसे जो है कि निकाला गया है। कोई किसी भी तत्व का यदि आयनन प्रदर्शित पूछता है तो आप ऐसे निकाल लेंगे। ग्यारह नंबर कह रहा है कि ग्यारह नंबर, ग्यारह नंबर में कह रहा है कि परमाणु क्रमांक बराबर होता है न्यूट्रॉनों की संख्या के, इलेक्ट्रॉनों की संख्या के, प्रोटॉनों तथा न्यूट्रॉनों की संख्या के, इलेक्ट्रॉनों तथा न्यूट्रॉनों की संख्या। देखिए न्यूट्रॉन परमाणु क्रमांक जो है न्यूट्रॉनों की संख्या के कभी बराबर नहीं होता है। मैं अभी बताया हूँ ना, यहाँ पर जो फार्मूला लिखे थे इसके पिछले वाले प्रश्नों में, तो अभी मैं बताया था न्यूट्रॉन जो कभी भी परमाणु क्रमांक है, ठीक है, तो वह न्यूट्रॉनों के बराबर कभी नहीं हो सकता है। तो सी और डी तो कट हो गया क्योंकि दोनों में न्यूट्रॉन है, दोनों में क्या है, न्यूट्रॉन है, तो ये तो कट कट हो गया। अब इसके बाद जो है बच गया दो गो, यानी कि पहला है न्यूट्रॉनों की संख्या, तो न्यूट्रॉनों की संख्या के बराबर नहीं हो सकते, वो भी कट। बी जो है इलेक्ट्रॉनों की संख्या के, यानी कि ऑप्शन नंबर क्या होगा, बी करेक्ट होगा, क्योंकि परमाणु जो क्रमांक होता है, परमाणु क्रमांक जो होता है आपका बराबर होता है इलेक्ट्रॉनों की संख्या के। किसके बराबर होता है, इलेक्ट्रॉनों, इलेक्ट्रॉनों की संख्या के, ठीक है, इलेक्ट्रॉनों की संख्या के क्या होता है, बराबर होता है। तो ये रहा आपका प्रश्न नंबर ग्यारह। चलिए दसवें में देखिएगा, दसवें में क्रोमियम का परमाणु क्रमांक चौबीस है, उसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होगा। इसके बाद ग्यारह नंबर हो गया, बारह नंबर देख लीजिए, ठीक है। देखिए बारह नंबर इलेक्ट्रॉनिक विन्यास जो कि यह अपवाद में आते हैं। देखिए इनका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कैसे होता है। करें कि क्रोमियम का परमाणु क्रमांक दो, परमाणु क्रमांक चौबीस है, तो इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होगा। आपके जो है कि चार ऑप्शन दिए गए हैं, ठीक है, जो कि आपसे 2008 में पूछा गया था। क्रोमियम का 24 है ना, चलिए सी आर, क्रोमियम का क्या होता है, सी आर होता है, इसका कितना है 24। इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास आप करेंगे तो पहले में देखिए ध्यान दीजिएगा, एस में आपके जो होते हैं दो, एस में दो और पी में आपका छः होता है, डी में आपका कितना होता है चौदह होता है, और सॉरी डी में आपका टेन और एफ में क्या होता है, कितना होता है चौदह, ठीक है। यानी कि एस में आपके दो, पी में छः और डी में दस और एफ में कितना चौदह आपके होते हैं। तो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करेंगे, देखिएगा वन एस टू दो हुआ, two S two, two P six, ये अपवाद में है, ध्यान दीजिएगा, टू पी सिक्स और ये हो जाएगा थ्री एस टू, थ्री पी सिक्स, इसके बाद फोर एस वन, इसके बाद हो जाएगा थ्री डी फाइव। ध्यान दीजिएगा इसमें क्या टू क्यों नहीं हुआ है, इसमें टू क्यों नहीं हुआ है, देखिए फोर एस टू और यहाँ पर थ्री डी फोर होना चाहिए, ठीक है, लेकिन यहाँ पर टू ना होकर के इसमें एक गया है, फाइव हो गया, यहाँ पर वन, इसलिए हुआ है क्योंकि जो डी वाला है यह अर्धक के रूप में होना चाहिए, ये डी में यानी कि 10, डी में जो है कि 10 चाहिए तो 10 नहीं हो रहा है तो आपका आधा होना चाहिए, यानी आधा हो, आधा हो जाए तो भी कोई बात नहीं है, तो यानी कि यहाँ पर 4 करेंगे तो आधा हो नहीं पाएगा, यानी कि इसलिए उसमें 5 कर देंगे ताकि अर्धक आपका पूरा हो जाए, कम से कम आधा जो है उसका पूरा हो जाए। तो इसलिए जो है कि यह क्रोमियम में जो है कि यहाँ पर 1 रखा गया, यहाँ पर डी, ताकि लास्ट वाला जो है मान वह अर्धक आपका हो जाए, अर्धक पूरा हो जाए। इसमें 10 चाहिए तो अर्धक आपका हो जाए तो भी कोई बात नहीं, यानी कि 5 हो सकता है। तो क्रोमियम का ये जो है थोड़ा अपवाद है, आप लोग इसे याद रखिएगा। तो इसमें टोटल आपके कितने हो जाएंगे देखिएगा, आपका हो जाएगा 2 हो जाएंगे, दो वाले को एक साथ छः दो आठ हो जाएगा, तीन वाले को एक साथ, इसको इसको एक साथ, तो छः आठ, छः दो आठ, आठ पाँच कितना हो जाएगा तेरह, और एस फोर वाला वन, यानी कि ये आपका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दो आठ तेरह और क्या एक। यहाँ पर समझिएगा, यहाँ पर डी में पाँच क्यों किया गया, क्योंकि अर्धक दस का आधा कितना हो जाएगा पाँच, यानी कि अर्धक पूरा करने के लिए इसमें एक चला गया है, यहाँ पर फोर एस वन हो जाएगा, ठीक है। चलिए ये उम्मीद होगी कि ये समझ में आ गया, यानी दो आठ तेरह और क्या एक। तो इस चीज़ को आप लोग याद रखिएगा, ये थोड़ा अपवाद है, ठीक है, थोड़ा समझने में भी आप लोगों को दिक्कत तो हो सकती है। और हम लोग ऑप्शन की बात कर लें तो क्वेश्चन नंबर बारह का जो है ऑप्शन नंबर ए मिल रहा है, दो आठ तेरह एक, ऑप्शन नंबर क्या है ए आपका करेक्ट, दो आठ तेरह और एक, ठीक है। चलिए आगे नंबर चलते हैं, अगला चलते हैं, न्यूट्रॉन की खोज किसने किया था, तेरह नंबर, क्वेश्चन नंबर तेरह, न्यूट्रॉन की खोज किसने किया था। चार ऑप्शन दिए गए जो कि आपका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा, आपको पता होगा जेम्स चैडविक ने किया था। किसने किया था? जेम्स चैडविक ने किया था न्यूट्रॉन की खोज। तेरह नंबर है, ध्यान दीजिए स्क्रीन पे दिख रहा होगा, न्यूट्रॉन की खोज किसने किया था, तो जेम्स चैडविक। क्या है? James, James Chadwick, James Chadwick, क्या है? जेम्स चैडविक, जो कि ऑप्शन नंबर आपका ए करेक्ट है। यानी कि न्यूट्रॉन की जो खोज किया था, न्यूट्रॉन की खोज किसने किया था? जेम्स चैडविक। चार ऑप्शन दिए गए, रदरफोर्ड भी दिया है, जे जे थॉम्सन दिया गया, विलियम और ये क्या दिया है, क्रुक्स दिया है। यानी कि ऑप्शन नंबर ए, तेरह का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा, जो है कि जेम्स चैडविक आपका होगा, ठीक है। चलिए चौदह नंबर पे चलिएगा, चौदह नंबर क्या है, ध्यान दीजिएगा। चौदह नंबर में दिया है कि परमाणु के मूल कण जो नाभिक में उपस्थित होते हैं, आप लोगों को बताया गया था कि नाभिक में कौन-कौन उपस्थित होते हैं, परमाणु के मूल कण जो नाभिक में उपस्थित नहीं होते हैं, ठीक है, नाभिक में उपस्थित नहीं होते की बात हम कहें कि नाभिक में उपस्थित होता है। तो ये जो परमाणु है, परमाणु के नाभिक में आपका प्रोटॉन और न्यूट्रॉन उपस्थित होता है, और कौन नहीं उपस्थित होता है तो क्या, इलेक्ट्रॉन, क्योंकि इलेक्ट्रॉन जो है इसके बाहरी कक्ष में होता है। तो कौन सा, कौन उपस्थित नहीं होता है, इलेक्ट्रॉन बी। चौदह नंबर का ऑप्शन नंबर बी, कौन परमाणु के नाभिक में उपस्थित नहीं होता है, इलेक्ट्रॉन, ठीक है। ये आपका रहा आंसर, ऑप्शन नंबर जो है बी आपका करेक्ट। समझ में आया ये सभी बातें? चलिए याद रखिएगा ये ऑप्शनल क्वेश्चन है। आगे बढ़ते हैं, पंद्रह नंबर, क्या पंद्रह नंबर देखिएगा ध्यान से, निम्न में से किस मूल कण पर जो है कि ऋण आवेश होता है? देखिए इलेक्ट्रॉन पर जो है कि ऋण आवेश होता है, प्रोटॉन जो है प्लस में होता है, न्यूट्रॉन जो है उदासीन होता है, और इनमें से कोई नहीं। इलेक्ट्रॉन क्या होता है, इलेक्ट्रॉन क्या हो गया। पंद्रह नंबर, क्वेश्चन नंबर पंद्रह, यानी किस मूल कण पे जो है कि आपके ऋण आवेश होते हैं, कह रहे कि निम्न में से किस मूल कण पर जो है कि ऋण आवेश होता है, तो आपका होता है क्या, इलेक्ट्रॉन। क्या होता है, इलेक्ट्रॉन। यानी इलेक्ट्रॉन एक ऐसा है जिस पे ऋण आवेश पाए जाते हैं, प्रोटॉन पे प्लस होता है और न्यूट्रॉन पे जो है कि उदासीन। न्यूट्रॉन क्या होता है, उदासीन कण है, ठीक है। तो यानी कि ऑप्शन नंबर जो है आपका एक करेक्ट होगा, क्या, इलेक्ट्रॉन पर जो है कि ऋण आवेश पाए जाते हैं। ये सभी चीजें समझ में आई। तो ये रहा एक से लेकर के जो है पंद्रह तक के प्रश्नों का सोल्यूशन। उम्मीद होगी जो भी मैं क्वेश्चनों का सोल्यूशन कराया हूँ आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा स्टेप बाय स्टेप, और ज़्यादा ऑप्शनल थे तो उन्हें आप लोग याद रखिएगा, और जो भी आयनन वाला है उसे भी आप लोग हमेशा याद रखिएगा। हो सकता है इस टाइप के जो है कि एग्जाम में क्वेश्चन पूछ सकें, तो थोड़ा वो डिफिकल्ट भी था, तो हम लोग विस्तार से उसको समझ लिए कैसे जो है कि आयनन है और कैसे नहीं होगा, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।